Hello and welcome back. पिछले दो वीडियो जो हमने rivers of UT of J&K के बारे में बनाए थे उनमें हमने डिस्कस किया था। नंबर वन वीडियो में हमने डिस्कस किए थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, पाँच या छः क्वेश्चन पेपर्स हमने एनालाइज किए थे जिसमें rivers of UT of J&K में से जो जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो हमने डिस्कस किए थे, वो हमने पढ़े थे। नेक्स्ट वीडियो में हमने notes along with mind maps of rivers of UT of J&K start कर लिया था। ओके, उसमें हमने ब्रीफ इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा था, there after brief about Jhelum river के बारे में पढ़ा था। एक बार थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करेंगे। ओके, इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है वो पढ़ा था, potamology, scientific study of rivers के बारे में पढ़ा, scientific study of inland waters के बारे में पढ़ा और देखा कि 2018 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है तीन जे एंड के के रिवर्स को जो है नेशनल वाटरवेज का दर्जा दिया हुआ था। They are Jhelum, Chenab and Ravi. Okay, इसके बाद हमने स्टार्ट किया था रिवर्स इन कश्मीर प्रोविंस, जिसमें हमने पहला रिवर जो है झेलम रिवर के बारे में पढ़ा था। अब झेलम रिवर के बारे में क्या पढ़ा था वो आपके साथ ब्रीफ में रिकैप्चुलेट कर लेते हैं। झेलम के बारे में हमने सबसे पहले कहा कि ये वेस्टर्न मोस्ट रिवर है, फाइव रिवर्स ऑफ पंजाब कैटेगरी का। देर आफ्टर हमने कहा कि वेरीनाग और वेटफित्रू से ये इसका ओरिजिन होता है। इसके अलग अलग हमने नेम्स पढ़े हुए थे जिसमें वितास्ता संस्कृत में कहते थे, वेट कश्मीरी में कहते थे, वेदस्ता हिंदू लोग कहते थे और हाइडस्पास इसको जो है ग्रीक्स ने कहा था। चार डिस्ट्रिक्ट से होके ये फ्लो करता है, अनंतनाग, श्रीनगर, बांडीपुर एंड बारामूला। वुलर लेक को जो है इसका डेल्टा कहा जाता है। There after right bank tributaries आठ हैं, नौ हैं एंड लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज जो हैं छः हैं। There after हमने इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पढ़े हुए थे। इस वीडियो में हम जो कश्मीर प्रोविंस के बाकी के सात रिवर्स हैं, that is Kishan Ganga, Sindh river, Lidder river, Rambiara, Vishawa, Brinji and Sandaran, इनके बारे में पढ़ेंगे। आपको ऑलरेडी ये मालूम होगा कि ये Sindh, Lidder, Rambiara, Vishawa, Brinji, Sandaran and including Kishan Ganga, ये most of these rivers are the tributaries of Jhelum river itself. Okay, so let us start with Kishan Ganga river. Kishan Ganga river नाम से ही पता चल जाएगा, थोड़ा आपको आइडिया मिल जाएगा कहाँ से ओरिजिनेट होता है। किशन सार लेक से। कहाँ से? किशन सार लेक कहाँ पे है ये? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में एक लेक है जिसका नाम किशन सार लेक है। वहाँ से किशन गंगा रिवर ओरिजिनेट होता है, वहाँ से निकलता है। वहाँ से निकलने के बाद ये तुलेल वैली और गुरेज वैली से होके फ्लो करता है। कौन सी साइड जाता है? बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट में तुलेल वैली और गुरेज वैली, वहाँ पे अलग अलग जगह हैं, जैसे आपकी आ जाती है टीटवाल आ जाती है, करना आ जाती है, कीरन आ जाती है। इनमें से होके ये क्या करता है, फ्लो करता है एंड अल्टीमेटली एलओसी को क्रॉस करके ये कहाँ चला जाता है, पीओके में, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में चला जाता है।
वहाँ पे एक जगह है जिसको हम कहते हैं दुमेल, मुजफ्फराबाद में ये जगह है, दुमेल करके नाम की जगह है। उस दुमेल स्पॉट पे जाके ये किसको ज्वाइन करता है? झेलम रिवर को ज्वाइन करता है। I have already told you that Kishan Ganga itself is a tributary of Jhelum, लेकिन झेलम को कहाँ ज्वाइन करेगा जाके? दुमेल इन पीओके में जाके ज्वाइन करेगा। ओके, लेकिन पाकिस्तान में इसको रिवर को क्या क्या नाम दिया जाता है? नीलम रिवर। क्या क्या, क्या कहते हैं? नीलम रिवर। ओके, सो आपको ओरिजिन का पता चल गया। किशन सार लेक करके एक जगह है, एक झील है किशन सार, कहाँ पे है वो? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ ओरिजिनेट होता है। देर आफ्टर तुलेल गुरेज वैली से होके फ्लो करता है और बाकी एरिया जैसे कीरन हो गया, करना हो गया या टिटवाल हो गया, उनसे होके फ्लो करके कहाँ पहुँच जाता है? पीओके के मुजफ्फराबाद में, जहाँ पे दुमेल करके एक जगह है, वहाँ पे ये ज्वाइन कर लेता है किसको? झेलम को ज्वाइन कर लेता है। तो झेलम को ज्वाइन करने के बाद इसको नीलम रिवर कहा जाता है। अब एक्चुअली मैं आपको बताऊँ ना, जब ये किशन सार लेक से ओरिजिनेट होता है तो वहाँ से फ्लो करते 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 अल्टीमेटली कहाँ ज्वाइन करते, कहाँ एंटर होता है? पीओके में। लेकिन ये जो एरियाज़ है ना, टीटवाल, करना या आपका कीरन हो गया, इसमें ये एलओसी का काम कर रहा है। मतलब इस साइड आपका पीओके है और इस साइड आपका कश्मीर वैली है। ओके, सो ये वो रिवर है जो किसका काम करती है? एलओसी का काम करती है। ओके, मतलब ये इंडिया और इंडिया का कश्मीर वैली और पीओके को क्या करता है? सेपरेट करता है। अब कुछ इसके यूनिक फीचर्स हैं जो आपको बताऊंगा। It is very famous for fishes, famous है यहाँ पे काफ़ी fishes, specially the trout fishes, जिसमें आपकी ब्राउन ट्राउट आ जाती है, ब्राउन ट्राउट आ जाती है। देर आफ्टर आपका रेनबो ट्राउट वहाँ पे मिलेगा आपको। देर आफ्टर आपको वहाँ पे जो है स्नो ट्राउट मिलेगा। देर आफ्टर वहाँ पे और भी टाइप की फिशेज लाइक शुद्धिगन, अनियोर वगैरह मिलेगी। सो फिशेज़ के लिए किशन गंगा रिवर काफ़ी फेमस है। देर आफ्टर 2018 में क्या हुआ, किशन गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का जो है इंडियन पीएम श्री नरेंद्र मोदी ने जो है इनॉग्रेशन किया था। कब किया था? 2018 में। अब ये कहाँ पे है किशन गंगा प्रोजेक्ट? एचईपी ये बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट में बना रहे हैं। किस किस रिवर पे बना रहे हैं? किशन गंगा रिवर पे बना रहे हैं। अब जब ये प्रोजेक्ट इंडिया ने कमीशन किया था या जब ये प्रोजेक्ट के बारे में सोचा था, तभी पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया था कि नहीं जी, अगर आप ये प्रोजेक्ट बनाओगे तो आप इंडस वाटर ट्रीटी का वायलेशन करोगे। अब इंडस वाटर ट्रीटी क्या है, आप लोगों को ब्रीफ में बता देते हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी जो है ये आपको पता ही है 1960 में साइन हुई थी in between India and Pakistan at Karachi. India की तरफ से इंडियन पीएम थे नेहरू थे और पाकिस्तान की तरफ से उनके प्रेसिडेंट थे जनरल अयूब खान। इन्होंने जो है इस ट्रीटी को ट्रीटी को क्या किया था, साइन किया था। एज पर दिस ट्रीटी, इस ट्रीटी के हिसाब से तीन ईस्टर्न रिवर्स, तीन ईस्टर्न रिवर कौन कौन से ईस्ट वाले रिवर जो जिनमें कौन कौन आ जाता है, रावी आ जाता है आपका, ब्यास आ जाता है आपका एंड सतलुज। इनको कहा गया इंडिया को कि आप इन तीनों ईस्टर्न रिवर के जो वाटर है उसको इस्तेमाल कर सकते हो फॉर what ever purpose, जो भी आप जैसे भी आप लोगों को करना है। और तीन वेस्टर्न रिवर्स जिसमें आ जाता है झेलम, चिनाब एंड इंडस, और इनकी ट्रिब्यूटरीज भी इंक्लूड करके, ओके, इस ये ये तीन वेस्टर्न रिवर्स किसको दे दिए गए, पाकिस्तान को दे दिए गए। दो इंडिया को कहा गया नहीं भैया आप ये झेलम, चिनाब और इंडस का वाटर भी यूज़ कर सकते हो फॉर इरिगेशन पर्पज़, एच ई पीज़ उस पर बना सकते हो, लेकिन आपको इसको ऐसे ही यूटिलाइज़ करना है कि आपको रिवर का कोर्स चेंज नहीं करना है, ना ही रिवर का जो है जो फ्लो है नीचे की तरफ पाकिस्तान की तरफ, उसमें वाटर फ्लो जो है वो कम नहीं होना चाहिए। तो ये किशन गंगा रिवर सिंस ये झेलम का ट्रिब्यूटरी था, तो इंडिया ने जैसे ही ये प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट कर दिया तो पाकिस्तान ने कहा नहीं जी आप आई वी डब्ल्यू टी को क्या कर रहे हो, वायलेट कर रहे हो, किशन गंगा के रिवर का जो कोर्स है उसको चेंज कर रहे हो। तो अल्टीमेटली बात चली गई इंटरनेशनल, ये अपना कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन था हेग में उसका हेडक्वार्टर था, वहाँ चला गया। उन्होंने इंडिया के फेवर में कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, no course of river is not being changed, so India can go ahead with the project. Subsequently India ने ये 350 मेगावाट का जो है वहाँ पे hydro electric project Kishan Ganga river पे बांडीपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है स्टार्ट कर लिया था। ये था ब्रीफ माइंड मैप। आप लोग आप, आप लोगों को थोड़ा इसके नोट्स के बारे में बताते हैं। ट्रिब्यूटरी ऑफ रिवर झेलम पता ही आप लोगों को, झेलम के साथ कहाँ जाके मिलेगी, दोमेल मुजफ्फराबाद में पाकिस्तान में, जहाँ पे इसको नीलम रिवर कहा जाता है। लेंथ इसकी अप्रॉक्सीमेटली 245 किलोमीटर और कश्मीर में खाली 50 किलोमीटर के आसपास ये किशन गंगा रिवर फ्लो करती है। ओके, कहाँ से ओरिजिनेट होती है? किशन सार लेक से। कहाँ पे वो? सोनमर्ग इन गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, वहाँ से ओरिजिनेट होने के बाद किशन सार लेक से निकलने के बाद ये तुलेल वैली, गुरेज वैली, करना, कीरन, टिटवाल के आसपास से होके फ्लो करता है। ये आप लोगों को पता ही है। देन नेक्स्ट आपको मैंने बताया कि ये रिवर किसका काम करता है। ये रिवर एक्चुअल में जो है, ये रिवर किसका काम करता है, ये रिवर एलओसी का काम भी करता है। एलओसी का काम करता है मीन्स इंडिया का कश्मीर और पीओके को ये क्या करता है, उसके बीच में फ्लो करता है and detect as an LOC. Okay, thereafter additional poster में आपको बताएंगे कि यहाँ पे फिशेस बहुत मिलती हैं। वो आप लोगों को ऑलरेडी मैंने बताया हुआ था कि यहाँ पे काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं फिशेस की, जैसे ब्राउन ट्राउट आ गई, रेनबो ट्राउट, स्नो ट्राउट, शुद्धगर्न आ गई, एन्योर आ गई। ओके, देर आफ्टर ये भी मैंने आप लोगों को बताया था कि नाइनटीन ऑफ मई 2018 को नरेंद्र मोदी जी ने, हमारे पीएम ने 350 मेगावाट किशन गंगा हाइड्रो प्रोजेक्ट बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में जो है इनॉग्रेट किया था। ओके, इस प्रोजेक्ट में क्या होगा, इट विल प्रोवाइड जितना भी इसमें इलेक्ट्रिसिटी निकलेगा ना उसमें से 13% ये free of cost J and K के रेजिडेंट्स को देगा। ओके, देर आफ्टर पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया था कि ये इंडस वाटर ट्रीटी 1960 को जो है वायलेट करता है, लेकिन कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो हेग में है उन्होंने इंडिया के फेवर में डिसीजन दे दिया एंड अल्टीमेटली अल्टीमेटली इंडिया को कहा कि आप लोग जो है ये प्रोजेक्ट जो है कमीशन कर सकते हो। नेक्स्ट जो रिवर है ना हमारा, that is Sindh river. Okay, Sindh river भी आप लोगों को पता ही है किसकी ट्रिब्यूटरी है, झेलम की ट्रिब्यूटरी है। कौन सी वाली ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है झेलम की।
अब सिंध रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होता है? मछोई ग्लेशियर करके एक जगह है, कहाँ पे वो? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है मछोई ग्लेशियर। ये एक्चुअली हमारी हिंदुओं की जो श्राइन है, अमरनाथ श्राइन, अमरनाथ टेंपल जो है, उसके पास में ये मछोई ग्लेशियर है, वहाँ पे ये ओरिजिनेट होता है। ओके, जब मछोई ग्लेशियर में ओरिजिनेट हो गया, वहाँ से नीचे आ जाता है एक पंचतीर्थी, पंचतरनी, सॉरी पंचतरनी करके एक जगह है अमरनाथ श्राइन से थोड़ा सा नीचे, वहाँ से होके फिर ये चली जाती है दुमेल, दुमेल इन गांदरबल, जिसको हम बालटल भी कहते हैं। बालटल से निकल के ये गांदरबल टाउन में पहुंच जाती है। गांदरबल टाउन से ये चली जाती है किस तरफ? श्रीनगर की तरफ। जब श्रीनगर की तरफ जा रहा होता है ये सिंध, तो अल्टीमेटली ये पहुंचता है कहाँ? शादीपुर विलेज के पास, जो कि श्रीनगर के पास में है। शादीपुर में जब पहुंचता है तो वहाँ पे ये झेलम में ज्वाइन कर लेता है। सो आपको इसका कोर्स समझ आ गया। मछोई ग्लेशियर से निकल गया। मछोई ग्लेशियर कहाँ है? अमरनाथ हिल्स में, गांदरबल में। जब वहाँ से निकला तो पहुँचा पंचतरनी में। पंचतरनी से जब चले जाता है नीचे तो बालटल में आ जाता है या दुमेल में आ जाता है। दुमेल से सोनमर्ग से होते हुए ये कहाँ आ जाता है? अल्टीमेटली आपके गांदरबल में पहुँच जाता है। गांदरबल से आगे जब फ्लो करता है तो शादीपुर विलेज में आ जाता है और शादीपुर विलेज में ये झेलम में ज्वाइन कर लेता है। It is a right bank tributary. कौन से बैंक पे ज्वाइन करता है झेलम को? राइट बैंक पे। तीन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स इस पे कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। नंबर वन है सुंबल में, नंबर टू है कंगन में और नंबर थर्ड है कहाँ पे? गांदरबल में। ओके, तो आप लोगों को ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ सिंध रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है। मछोई ग्लेशियर अमरनाथ श्राइन के पास में है। कहाँ से फ्लो करता है फिर पंचतरनी से होके दुमेल से गांदरबल टाउन से और शादीपुर विलेज में आके ये किसको ज्वाइन कर लेता है? झेलम को ज्वाइन कर लेता है। अब वेरी इंपॉर्टेंट, इस सिंध रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे छोटे छोटे नाले इसमें ज्वाइन करते हैं, जैसे अमरनाथ स्ट्रीम है, कलोही ग्रार है, शितकादी नाला है, गुंद नाला है, सरफरा नाला है एंड वांगट नाला है। वांगट नाला ओरिजिनेट होता है कहाँ से? गंगाबल लेक से। वांगट नाला कहाँ से निकलेगा? गंगाबल लेक से निकलेगा। Okay, there after next is, ये भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि थ्री एच ई पीज इस पे बन रहे हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स इस पे सिंध नाले, सिंध रिवर पे बनाए जा रहे हैं। कहाँ कहाँ पे हैं वो? पहला जो है वो सुंबल में है, जिसको अपर सिंध एच ई पी कहते हैं। दूसरा जो है वो कंगन में, जिसको लोअर सिंध एच ई पी कहते हैं, और तीसरा जो है वो गांदरबल में है। Okay, there after Lidder river. देखिए लिद्दर रिवर जो है ये भी आप लोगों को पता है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है किसकी? झेलम की। ओके, अगर इसके ओरिजिन की अगर मैं बात करूं तो ये ओरिजिनेट होता है कलोही ग्लेशियर से। कलोही ग्लेशियर कहाँ पे है? सोनमर्ग इन गांदरबल में। ये वेस्ट लिद्दर यहाँ से निकलता है एक्चुअली। ओके, मतलब वेस्ट लिद्दर निकलेगा कहाँ से? कलोही ग्लेशियर से निकलेगा। और ईस्ट लिद्दर कहाँ से निकल रहा है? शेषनाग की झील से निकल रहा है, शेषनाग लेक से निकल रहा है। ये जो वेस्ट लिद्दर है ये पास करेगा आड़ू वैली से, पहलगाम वैली से, और जब ये पहलगाम में पहुंचेगा ना, और ये ईस्ट लिद्दर जो है ये बेताब वैली से पास होते हुए पहलगाम में ये भी पहुंचेगा। दोनों यहाँ पे ज्वाइन होके क्या बना देंगे, लिद्दर रिवर बना लेंगे। ओके, सो आपको पता समझ आ गई वेस्ट लिद्दर कहाँ से आया, कलहोई ग्लेशियर से। कहाँ से पास होते हुए आड़ू वैली, पहलगाम वैली से होके पहलगाम टाउन में पहुँचा। ईस्ट लिद्दर शेषनाग लेक से ओरिजिनेट हुआ, बेताब वैली से पास होते हुए कहाँ पहुँचा, पहलगाम। पहलगाम में दोनों ज्वाइन होके क्या बनाया हमने, Lidder river. Lidder river is one of the fastest flowing river. Okay, अब ये लिद्दर रिवर जब बन गया तो लिद्दर रिवर पहलगाम से होते होते कहाँ पहुँचा, मीरगुंड खन्नाबल में। मीरगुंड खन्नाबल में जाके ये राइट बैंक ऑफ झेलम को क्या कर लेता है, ज्वाइन कर लेता है। That means it is a tributary of Jhelum river. अब Lidder river is famous for trout fishes, brown trout मिलती है वहाँ पे, स्नो ट्राउट मिलती है, रेनबो रेनबो ट्राउट मिलती है। एक और चीज़ के लिए लिद्दर रिवर फेमस है जिसको हम कहते हैं राफ्टिंग एक्टिविटीज़। ओके, अब इसके नोट्स पढ़ेंगे। पहले ही बता चुका हूँ, ओरिजिनेट होता है कलोही ग्लेशियर से, सोनमर्ग गंदरबल से। इसी कलोही ग्लेशियर को तनसार लेक भी कहते हैं हम लोग। ओके, फिर आ जाता है ये लिद्दर, वेस्ट लिद्दर की बात कर रहा हूँ। ये लिद्दर वैली से होते हुए, आड़ू वैली से होते हुए पहलगाम पहुँच जाता है, मतलब यहाँ से ओरिजिनेट होकर नीचे पहलगाम पहुँच गया। यहाँ पे ईस्ट वाली साइड शेषनाग से ईस्ट लिद्दर आ रहा है और वो इसको यहाँ पे ज्वाइन कर लेता है, दोनों लिद्दर रिवर बना लेते हैं। ओके, जब ये लिद्दर रिवर अल्टीमेटली मीरगुंड खन्नाबल पहुँचता है तो ये झेलम में समा जाता है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है उसकी। ओके, ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ that it is famous for trout fishes like brown and rainbow trout. और यहाँ पे रिवर राफ्टिंग भी इस रिवर में होती है। पहलगाम से लेकर नीचे आप लोग जाएंगे खन्नाबल वाली साइड अशमकाम तक, तो वहाँ पे ये राफ्टिंग एक्टिविटी इस पर काफ़ी ज़्यादा फेमस है। ओके, अभी कुछ रिमेनिंग रिवर्स हैं कश्मीर वैली के जिनमें आपका आ जाता है जैसे Rambiara river, Vishawa river, Brinji river and Sandaran river. ये तीन पहले जो है ना ये भी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, झेलम की, जबकि संदार सॉरी ये तीन जो हैं ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं और संदारन जो है ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। अब इनके बारे में ब्रीफ आपको माइंड मैप पे समझा देता हूँ क्या है एग्जैक्टली। देखिए ये जो राम बियारा रिवर है ना ये पीर पंजाल रेंज में ओरिजिनेट होता है, कहाँ, शोपियन में, शोपियन डिस्ट्रिक्ट में। ओके, जब ये वहाँ से निकलता है फिर अल्टीमेटली संगम करके एक जगह है वहाँ पे ये झेलम में ज्वाइन कर लेता है इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी के तौर पे। देर आफ्टर इसकी राम बियारा की दो मेन ट्रिब्यूटरीज है जिनको हम कहते हैं रूपरी नार और यंगा नार। ओके, रूपरी नार और यंगा नार, रूपरी नार यंगा नार किसकी ट्रिब्यूटरी है, राम बियारा रिवर। राम बियारा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है, झेलम की। कहाँ ज्वाइन करता है, संगम में ज्वाइन करता है। कौन सी ट्रिब्यूटरी है, right bank left bank, it is left bank. Okay, thereafter आपको आ जाता है विशावा रिवर, ये दूसरी ट्रिब्यूटरी है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी किसकी, झेलम की। कहाँ से ओरिजिनेट होता है, कोसरनाग इन कुलगाम में, वहाँ से ये विशावा रिवर निकलता है। अल्टीमेटली यही विशारा विशावा रिवर एक वाटरफॉल भी फॉर्म करता है इन इसके एन रूट पे, जिसका नाम है अहारबल वाटरफॉल। ओके, There after Bringi river, Brinji river जैसे भी प्रोनाउंस करना चाहो, ओरिजिनेट होता है सिंथन ग्लेशियर। सिंथन ग्लेशियर है अनंतनाग में, वहाँ से ओरिजिनेट होता है। वहाँ से निकलने के बाद ये डक्सम वैली से होके जाता है, डक्सम वैली, डक्सम वैली से होके ये कोकरनाग में ज्वाइन कर लेता है और कोकरनाग से कहाँ चले जाता है, चिनाब में। ओके, देन अल्टीमेटली संदारिन, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है और ये नंदमार्ग पास अनंतनाग में एक जगह है, वहाँ से ये ओरिजिनेट होता है। सो यू गॉट इट। आठ हमने कश्मीर वैली के रिवर पढ़े, झेलम पढ़ा, देर आफ्टर किशन गंगा पढ़ा, देर आफ्टर सिंध पढ़ा, देर आफ्टर लिद्दर पढ़ा और ये चार पढ़े, रामबियारा, विशावा, ब्रिंजी एंड संदारिन। ओके, इनके थोड़े से नोट्स देख लेते हैं। Okay, Rambiara river left bank tributary already पता ही है, शोपियन में ओरिजिनेट होता है। ओके, ज्वाइन संगम, ये विशावा को ज्वाइन करता है, चिनाब को ज्वाइन करने से, ये सॉरी झेलम को ज्वाइन करने से पहले विशावा में मिल जाता है, कहाँ, संगम में। इन दोनों के मेल को कहते हैं संगम। फिर ये दोनों मिल के कहाँ ज्वाइन करते हैं, झेलम में। अच्छा, इसकी दो ट्रिब्यूटरीज मैंने कहा था, रूपरी नार और कौन सी, यंगानार। ओके, देन विशावा, विशावा की अगर मैं बात करूँ तो विशावा रिवर के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये भी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, कोसरनाग कुलगाम से ये इसका ओरिजिन है और ये अहारबल वाटरफॉल जो है वो फॉर्म करती है झेलम में ज्वाइन करने से पहले। ये झेलम की जितनी भी ट्रिब्यूटरीज हैं ना, इन्होंने 2014 का जो सितंबर 2014 का फ्लड्स आए थे वैली में, इन सब की कंट्रीब्यूशन थे, लेकिन मेन जो था वो विशावा और रामबियारा था। Okay, next is Brinji river. मैं बोला ग्ले-, सिंथन ग्लेशियर अनंतनाग से ही ओरिजिनेट होता है, फिर डक्सम से होके कोकरनाग से होके कहाँ एंटर कर लेता है, झेलम में एंटर कर लेता है। Okay, then last was Sandaran river. ये जो है संदारन रिवर, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी थी और ये ओरिजिनेट होती है नंदमार्ग पास इन अनंतनाग। ओके, थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करेंगे। किशनगंगा रिवर जो है किशनसार लेक गांदरबल में ओरिजिनेट हुआ, वहाँ से निकलने के बाद तुलील वैली और गुरेज वैली से फ्लो करते हुए करनाल, टीटवाल, किरण से फ्लो करते हुए कहाँ पहुँचा, पीओके में एंटर कर गया। पीओके में दुमेल में जाके इस, इसने झेलम को ज्वाइन किया और अल्टीमेटली इसको नीलम रिवर कहा गया। इसमें various types of trout fishes हैं, जैसे rainbow trout, snow trout, brown trout, आपका शुद्धगरन आ गया, अन्योर फिशेज आ गई। और किशन गंगा एच ई पी जो है वो 350 मेगावाट का है, बांडीपुर डिस्ट्रिक्ट में बनाया गया, 2018 में इसका इनाग्रेशन हो गया। और ये जो है इंडस वाटर ट्रीटी को जो है, जो 1960 की इंडस वाटर ट्रीटी है उसको ये बिल्कुल वायलेट नहीं करता है। कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो था उसने भी इंडिया के फेवर में इसका डिसीजन दे, दे दिया है। अब अगर मैं सिंध रिवर की बात करूँ, मुछोई ग्लेशियर गांदरबल अमरनाथ श्राइन के पास, वहाँ से ओरिजिनेट होता है, वहाँ से नीचे आ जाता है तो दुमेल से गांदरबल से होते हुए शादीपुर विलेज पहुँचता है, जहाँ पे झेलम को ज्वाइन कर लेता है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है झेलम की, तीन एच ई पी जिस पे बनाए गए हैं, सुंबल में, कंगन में और गांदरबल में। ओके।
अब अगर मैं लिद्दर की बात करूं तो वेस्ट लिद्दर निकलता है कलहोई से होते हुए, आड़ू वैली से, पहलगाम से होते हुए पहलगाम टाउन। ईस्ट लिद्दर शेषनाग से निकल के बेताब वैली से होके पहलगाम, दोनों ज्वाइन करके बनाते हैं Lidder river. Lidder river flow करता है करता है मीरगुंड में आके ये झेलम को ज्वाइन कर लेता है। ओके, और सबसे बड़ी बात ये है, Lidder is the fastest flowing river of J and K. Okay, ये लिद्दर भी जो है इसमें ट्राउट फिशेस काफ़ी टाइप की फोन मिलती हैं, जैसे rainbow trout, brown trout etcetera, और इसमें राफ्टिंग एक्टिविटीज़ भी होती हैं। देर आफ्टर नेक्स्ट हमने रामबियारा रिवर पढ़ा, पीर पंजाल शोपियान से ओरिजिनेट होता है, संगम में जाके झेलम से मिलता है। दो ट्रिब्यूटरी हैं, रूपरी नार और यंगा नार। देर आफ्टर विशावा रिवर कोसरनाग कुलगाम से, ये तीन लेफ्ट बैंक हैं। विशावा कोसरनाग कुलगाम से ओरिजिनेट होता है, हरबल वाटरफॉल फॉर्म करता है। ब्रिंजी रिवर सिंथन अनंतनाग से ओरिजिनेट होता है, सिंथन ग्लेशियर से, डक्सम वैली से होके कोकरनाग से होके झेलम में ज्वाइन करता है। संदारन राइट बैंक ट्रिब्यूटरी और नंदमार पास अनंतनाग से ओरिजिनेट होता है। अब इसके जो हैं हम ये जो हमने सात रिवर्स पढ़े इनके कुछ एम सी क्यूज़ हैं वो आपसे डिस्कस कर लेते हैं। बताइए dash is the source of Kishan Ganga. Kishan Ganga river का सोर्स मछोई नहीं है जी, मछोई से लिद्दर निकलता है। पीर पंजाल नहीं है जी, कलोई से जो है सिंध निकलता है। द्रास माउंटेन इन सोनमर्ग, जहाँ पे क्या है आपका किशन सार लेक है, वहाँ से निकलता है। सो करेक्ट आंसर क्या है, Dras mountain. Install capacity of Kishan Ganga H E P बताइए जो बांडीपुर में बन रहा है 2018 में जिसका कमीशनिंग हो चुकी है, उसकी इंस्टॉल कैपेसिटी है three fifty, three fifty megawatt. Okay, next is dash river acts as L O C between India and Pak in Gurez sector. बताइए राम बियारा, राम बियारा बिल्कुल नहीं है, शोपियान में निकलता है। लिद्दर कहाँ निकलता है भैया आपका, ये सॉरी मछोई ग्लेशियर में निकलता है। विशावा आपका कुलगाम में है। किशन गंगा आपका जो है ये एज एल ओ सी एक्ट करता है। Okay, there after Kishan Ganga H E P is in कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है। Okay, next the Wangut Nala originates from, बताइए वांगुट नाला कहाँ से निकलता है जो अल्टीमेटली सिंध को ज्वाइन करता है। सिंध की एक ट्रिब्यूटरी है वांगुट नाला, ये गंगाबल लेक से निकलता है। Okay, the lower Sindh H E P, lower Sindh H E P बताइए कौन सी जगह पे है, सुंबल में है, कंगन सुंबल में अपर सिंध है, कंगन में सेकंड एच ई पी है और गांदरबल में लोअर सिंध एच ई पी है। So correct answer is Ganderbal. आप बताइए west Lidder originates from which of the following. West Lidder east जो है शेषनाग से होता है, तो शेषनाग नहीं है। नंदमार पास से जो आपका संदारन निकलता है, गंगाबल से वांगुट नाला निकलता है, तो वेस्ट लिदर तानसर लेक से ही निकलेगा। फिर which of the following river flows through Daksum valley, बताइए कौन सा डक्सम से आता है। वेस्ट लिदर आता है आपका आड़ू और पहलगाम वैली से, ईस्ट लिदर बेताब वैली से, रामबियारा यहाँ पे फ्लो नहीं करता, तो ब्रिंजी रिवर जो है वो डक्सम और कोकरनाग से होते हुए आता है।
So next is dash river joins Jhelum at Sangam. बताइए कौन सा रिवर झेलम को संगम में ज्वाइन करता है, संगम प्लेस पे ज्वाइन करता है। ओके, ब्रिंजी जी नहीं, ये डक्सम वहाँ से आता है। विशावा जी नहीं, ये भी नहीं करता है। संदारन भी नहीं करता है। Thereafter Lidder, Lidder is the only place, नहीं सॉरी लिद्दर वहाँ पे आपका खन्नाबल में करता है, मेरगुट खन्नाबल में। Vishawa is the correct answer. Okay, the Yanga Nar is a tributary of which of the following. दो ट्रिब्यूटरीज थी रामबियारा की, यंगा नार और रूपरी नार। तो ये किसकी ट्रिब्यूटरी आ गई आपकी? रामबियारा रिवर की आ गई। Which of the following rivers form the Aharbal waterfall. बताइए कौन सा आहरबल बनाता है इनमें से? विशावा रिवर बनाता है। Okay, thereafter last question, which of the following river is a famous tourist spot for rafting activity. बताइए राफ्टिंग एक्टिविटी कौन से रिवर में होती है? Lidder river, the fastest flowing river of J and K, इसमें राफ्टिंग एक्टिविटीज़ होती है। Okay, thank you once again. इस वीडियो में हम लोगों ने जो है कश्मीर के सात रिवर पढ़े और पिछले वीडियो में हमने कश्मीर का rivers of J and K का इंट्रोडक्शन और झेलम पढ़ा था। दैट मीन्स टोटल कश्मीर के रिवर्स हमने आठ रिवर्स पढ़े, उनका कोर्स, उनका ओरिजिन, उनके नेम्स एटसेट्रा करके एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो भी थी और उनके एमसीक्यूज भी डिस्कस किए। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे रिवर्स ऑफ जम्मू प्रोविंस और वहाँ स्टार्ट करेंगे रिवर चिनाब से। Thank you for the time being.